हमने कला आपको पाटशाला में बताया था कि जाती के नाम पर राहूल गांदी और इंडी गड़बंदन जिस लेवल की राजनीती में उतर सुका है उस लेवल की राजनीती का एक ही जवाब और वो जवाब इस देश के कुछ नेता दे रहे हैं कुछ मुख्यमंत्री दे रहे और वो जवाब है हिंदुत्व की राजनीती जो नरेंद्र मोदी के दौर में बीजेपी ने 10 साल में की है ये वही राजनीती है जिसमें बीजेपी को 10 साल में कोई टक कर नहीं दे पाया आज भलें कुछ सीटे कम हो गई भलें कुछ लोग सोशल मीडिया पर कभी नरेंद् नरेंद्र मोधी को वोट मिला था तो जात पात नहीं देखी गई लेकिन आज जब फिर जाती की राजनीती हावी हो रही है तो फिर से एक बार हिंदू समाज को एक्जूट करने वाले राजनीतिक तेवर में बीजेपी आ रहे तो बीजेपी की तरफ से उसके तीन दमदार सीम, योगी आधितनाथ, मोहन यादब और हिमंता विस्व सर्मा तीनों हिंदूत्व की राजनीती को धार देने में लगे हुए है आप देखिए पिछले कुछ दिनों में जितना मुखर तरीके से राहूल गांदी कास्ट पॉलिटिक्स का दाउं चल रहे उतने ही मुखर होकर सीम योगी, सीम मोहन यादब और सीम इमंता विस्व सर्मा ये लोग हिंदूत्व की बात कर रहे है राहूल गांदी कास्ट पॉलिटिक्स को लेकर जितनी आवाज उची कर रहे है उतना ही बीजेपी के इन तीनों सीम ने हिंदूत्व हिंदू समाज को एक करने और हिंदू इतों की आवाज उची कि ए एक बार सुनिए पिछले कुछ दिनों से बीजेपी के ये तीनों सीम फायर मोड में कैसे आ चुके हैं फिर आगे की बार बताता हूं हारत के अंदर रहना होगा तो नाम क्रेष्ण की जे कहना होगा पुछ दिस्तिन ने खाई देता है तरिवार बेस ने खाई देता है ताओधान वह यहां का खाता है और कहीं और का बजाता है यह नहीं चलेगा हिंडू is fighting and no हिंडू is trying to come to India अब आप अबेद काम करोगे कानून को तोड़ोगे तो मत्य प्रदेश सरकार बरदास्ट करने वाली नहीं है हिंडू त्वपर बीजेपी के इन तीनों सीम के बयानों से इंडी गड़बंदन में खलबली मची योगी आदितिनात और मोहन यादव को तो आपने कल सुना था सबसे ताजा बयान आज असम के सीम हिमंता विस्व सर्मा का आया है और वो आज विदान सभा में वड़क गए साव कह दिया कि वो असम पर मिया मुसल्मानों का कबजा नहीं होने देंगे असम के सीम का बयान सुनियें बड़ी आग लगी है इस बयान के बाद फिर आपको इस बयान की पूरी कहानी बताता हूँ दरसल असम की विदान सभा में नाबालिक से रेप के केस में लॉइन ओर्डर के मुद्धे पर विपक्ष की तरफ से लाएगा इस थगन प्रस्ताव पर असम के सीम जबाब दे रहे जिस पर जोरदार हंगामा होके असम के सीम ने खास तोर पर मिया मुस्लिम का जिक्र करते वे का कि वो उनको असम पर कबजा नहीं करने देंगे सीम हिमन्ता ने कहा कि अगर जनसंक्या वृद्धी को ध्यान में रखा जाता तो अपराद दर में वृद्धी नहीं होती कि वो किसी एक का पक्श लेंगे इस पर विपक्श क्या कर लेगा बताओ क्या कर लोगे ये इस तरह से उन्होंने जबाब दिया हिमंता बिश्व सर्मा ने कहा कि कॉंग्रेसी उन पर तुष्टी करण का अरोब लगाते हैं लेकिन सच सुन लीजिए जब मुस्लिम बहुल छेतर में एक मुसल्मान हिंदू पर अत्याचार करता है और वहां के स्थानीय विपक्ष के विधायक पिरिट परिवाजनों से मिलते भी नहीं लेकिन उनके मंतری पिरिट से मिलने जाते है यह हिमंता ने कहा हिमंता ने जोड देकर कहा कि लोवार असम से लोग अपर असम क्यों जाएंगे ताकि मिया मुसल्मान असम पर खब्जा कर सकें हिमन्ता ने कहा कि वो ऐसा नहीं होने देखे अब मिया मुसलिम से हिमन्ता बिस्व सर्मा का मतलब क्या है ये भी आपको जानना चाहिए असम में बीजेपी सरकार बंगाली बोलने वाले मिया मुसलिम और असमिया भाषा बोलने वाले स्वदेशी असमिया मुसल्मान को अलग-अलग मांती है ऐसा माना जाता है कि बंगाली बोलने वाले मुसलिम इस्ट पाकिस्तान से आए हैं और ये मूल रूप से असम के नहीं है ऐसा माना जाता कि धीरे धीरे इनकी संक्या असम में इतनी बढ़ गई कि अब असम की 126 में से 30 विदान सभा सीटों पर निर्नायक भूमी काम है पिछले साली बीजेपी सरकार ने राजिके स्वदेशी मुसल्मानों की सामाजिक आर्थिक स्थिती जानने के लिए सर्वे कराने की बात कई असम में मुसलिम आबादी का बढ़ना एक बड़ा मुद्दा है आरोप लगते हैं कि बॉर्डर स्टेट होने की बज़़ से पड़ोसी देश से मुसलिम असम में आते हैं और यहां बस जाते है असम में मुसलिम वोटों की राजनीती करने वाली पार्टियों ने इन्हें अपना बड़ा वोट बैंक बना लिया है एमंता विस्वशर्मा की सरकार इसी पर फिल्टर लगाने की बात कहती है ताकि भारतिये मुसल्मानों को बाहरी से अलग किया जाए लेकिन विपक्ष इसे बीजेपी की सांप्रदाइक राजनीती बताता है और आरोप लगाता कि बीजेपी मुसलमानों को ही आपस में बांट रही है असम में बदलती डेमोग्रफी और मुसलिम आबादी को सीम हिमनता विस्वा सर्मा ने बड़ा मुद्दा बनाया हुआ हिमनता विस्वा सर्मा का दावा है कि दौजार अक्तालिस तक असम में मुस्लिम बहु संक्यक हो जाएंगे हिमनता का आरोप है कि असम के जान संक्यकी को बदलने के लिए और स्थानिये लोगों को अल्प संक्यक बनाने के लिए एक राजनितिक, आर्थिक और समाजिक अतिक्रमन चल रहा है हिमानता का दावा है कि राज्ज में जो महिलाओं के खिलाफ अपराद हो रहे हैं वो भी अतिकरवन की रणनीती का हिस्सा है असम के सीम का दावा है कि एक खास पैटर्न पर राज्ज में लैंड जिहाद चल रहा है एक गाउं पहले दो या तीन लोग आकर वहां बसते हैं वो गाउं में गाए काट कर खाने लगते हैं और ऐसे ऐसे काम करते हैं जिससे दूसरे समुदाय परिशान होकर गाउं छोड़ कर चले जाते हैं ये आसम के सीम दावा कर रह रहे है हिमंटविस्वश सर्मा का दावा है कि भ़ो आसम में बदलती डिमोग्राफी के खिलाब जो लड़ाई लड़ रहे है जिससे उनके परिवार की जान को भी खरथा है लेगन वो पीछे नहीं हटने बारे सुनें एहिमंत विश्वास सर्माने क्या क्या बताया काफी उसके लिए सैलेंजेज भी है तकलिब भी है प्राइवेट परसनेल काफी तकलिब है उसके लिए मेरा फेमिली सब को गाली देता है लोग अपना भी तकलिब हो रहा है लेकिन सहन रहा हूँ हिमंता विश्व सर्मा की तरह यूपी के सीम योगी आदितिनाद भी मुखर होग हिंदुत्व की राजनीती कर रहा है बांगलादेश की बात करते वे सीम योगी ने देश के हिंदूों से कड़वे शब्दों में साफ साफ कह दिया कि बटेंगे तो कटेंगे एक रहेंगे त प्रयास हो रहा और बटेंगे तो दिक्कत होगी सुनिये योगी ने क्या कहा था जिस पर बड़ी आग लगी हुई इंमेंगे juI N प्रांशकर से बड़ करblack कि कुछ नहीं हो सकता पुछ नहीं हो सकता रास्क न प्राश्ट होगा दोग हम एक रहेंगे नेक रहेंगे तभी नेक रहेंगे the barge तो कटेंगे आप देख रहे हैं ना बांगलादेश में देख रहे हो ना तो वो गल्थियां यहां नहीं होनी चाहिए पटेंगे तो कटेंगे एक रहेंगे तो नेक रहेंगे सुरक्सित रहेंगे और संब्रिटी की प्राकास्ता को कौनचेंगे हमें विक्सित भारत की संकल पना को साकार करने करे कारे करना है सीम योगी कह रहे हैं कि हिंदू बटेंगे तो कटेंगे तो MP के सीम कह रहे हैं कि देश में रहना है तो रामकृष्ण की जय कहना होगा जनमाश्टमी के मौके पर मोहन यादव ने क्या कहा था वो भी आपको याद दिलाता हूँ क्योंकि ये सारी बातें विपक्ष के खेमे में तो हड़कम मचा रही हैं लेकिन देश का एक बड़ा वर्गी ये कह रहा है कि ये बीजेपी की वो हिंदुत्व वाली पॉलिटिक्स है जिसने लोगों को बीजेपी से जोड़ा था और आज बीजेपी के कई मुख्यमंत्री है योगी और मोहन यादा खुलकर उसी हिंदुत्व की राजनिती कर रहा है एक बार उनका बयान सुनिए फिर इस बयान पर ओवेसी क्या कह रहा है वो भी सुनाता रहीम रस्खान यहां की माटी में अपने आपको जोड़ करके चले तो आज सदियों से उनका हम इसमरंड करते हैं लेकिन सावधान जो यहां का खाता है और कहीं और का बजाता है यह नहीं चलेगा भारत के अंदर रहना होगा तो राम क्रेश्ट की जे कहना होगा मौहन यादव के इस बयान पर भी जबर्दस थंग नामा हो रहा है ए आई एम आए मद्याट शस्दुदीन ओवेसी तो उनके बयान से भढ़के हुए हैं सुनियों ओवेसी को उनके बाप का तो नहीं खाते हम हम देश का है देश हमारा है अब वो ना किसी के घर से दे रहे हैं ना किसको कर रहे हैं अब ये वो बता दें के दस साल में इस देश के पांच फीसद जनता के पास साथ फीसद दौलत कैसे आगए कैसे आगए बताईए सम्विधान का डिरेक्टिव प्रिंसिपल है इकोल डिस्ट्रिबूशन ओफ प्रॉपर्टी रिसॉर्स वो क्यों नहीं हो रहा है तो आप तो सुरिफ चंड इंडिस्टिलिस कोई खिला रहे हैं आपको नहीं दिख रह स्टंटर्ड बच्चे भारत में हैं कि आपको नजर नहीं आ रहा है कि करोड़ो लोग इस देश में भूके सोते हैं और वैसी जैसे नेताओं की तिल मिलाहट से साफ है कि बीजेपी का तीर निशाने पर लगा है वैसे यूपी के सीम योगी आदितिनाद के साथ-साथ इन दिनों एमपी के सीम की भी खूब चर्चा हो रही है जैसे यूपी में योगी का बुल्डोजर गरसता है वैसे एमपी में मोहनियादव भी बुल्डोजर मॉडल को पकड़े हुए है बीजेपी के ये दोनों सीम हिंदुत्व के अलावा राश्रवाद के मुद्दे पर भी जबरदस तरीके से बोल रहे है कुछ दिन पहले सीम योगी ने कहा था कि पाकिस्तान या तो खत्म हो जाएगा या उसका भारत में बिले हो जाएगा अब मद्देश के सीम ने कह दिया कि आज नहीं तो कल काबूल भी हमारा होगा सुनिए दोनों मुक्ते मन्तियों लेकिन हमारा संकल्प है मौरसी अर्विंद ने जो 1947 के पहले उत्गोषणा की थी आजादी की तरास्ट देश की विवाजन की तरास्टी आजादी के मिलने के बाद अक्सर नोंने इस बारे में अपनी चिंता अब्यक्त भी किया और नोंने इस बात को कहा था कि अध्यात्मिक जगत में पाकिस्तान कोई वास्तविक्ता नहीं है या तो उसका भारत में बिलाय होगा या पाकिस्तान इध्यास से समाप्त होगा हमेशा के लिए समाप्त होगा और मुझे बढ़ाया है कि 60 से ज़्यादा देश्यों पर हमारा अपरा यहां का करसी उत्वाद काबूली चना जाता है काबूली नाम बढ़े काबूल से होगा लेकिन वो तो इंदोनी चना है अमारे लिए आनदेश्वाद लेकिन नाम काबूली तो काबूली हमारा है आज पर तो कल काबूल अत्मारा होगा कर दो ज्याता कुलिए ते लिए